Hello friends, आज हम इस Technical analysis की इस क्लास में पीछे जो हमने स्टडी किया था वॉल्यूम्स का और प्राइस का एक्शन हमने पूरा एनालाइज किया था। प्राइस वॉल्यूम जो एक्शन था पूरा का पूरा हमने डीप में स्टडी किया था, समझने की कोशिश करी थी कि मार्केट में अगर प्राइस का ट्रेंड ऊपर की तरफ है और वॉल्यूम्स भी बढ़े हुए हैं तो उस पर क्या इंपैक्ट करता है, अगर प्राइस का ट्रेंड नीचे की तरफ है और वॉल्यूम्स बढ़े हुए हैं तब क्या इंपैक्ट करता है। बहुत सारे जो कोरिलेशन थे प्राइस के और वॉल्यूम के, उन सारे के सारे कोरिलेशन को हमने स्टडी किया। और आज हम स्टडी करेंगे एक ऐसा इंडिकेटर जो कि वॉल्यूम के साथ में कोरिलेट होता है। होता क्या है कि कई बार प्राइस ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, ट्रेंड ऊपर का है और वॉल्यूम्स भी उसमें अच्छे आ रहे हैं, तो हमेशा ये मान के चला जाता है कि उस ट्रेंड का स्ट्रेंथ बहुत अच्छा है, क्योंकि मार्केट में प्राइस भी ऊपर की तरफ मूव कर रहा है और वॉल्यूम्स भी अच्छे आ रहे हैं। यानी कि ये माना जाता है कि उसके अंदर जो बायर्स है, बायर्स इंटैक्ट है, बायर्स बहुत ज्यादा उसमें डोमिनेट कर रहा है सेलर्स को, तभी ट्रेंड लगातार ऊपर की तरफ मूव कर रहा है। तो जो ट्रेंड वो सेट जो ट्रेंड है उस ट्रेंड का स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा है, वैलिडिटी अच्छी है उस ट्रेंड की, क्योंकि उसमें वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं। सेम उसी तरीके से अगर प्राइस गिर रहा है और मार्केट का ट्रेंड लोअर साइड में, नीचे की साइड में, डाउन साइड में अगर उसका ट्रेंड है और वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं, तब भी यही मान के चला जाता है कि मार्केट में वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं और ट्रेंड नीचे की साइड में, तो जो भी ट्रेंड मार्केट का चल रहा है यानी कि डाउन साइड का ट्रेंड चल रहा है, वो ट्रेंड इंटैक्ट और रिलायबल ट्रेंड है, तो ये मान के चला जाता है। लेकिन होता क्या है कि हम सिर्फ वॉल्यूम को एस्टिमेट कैसे करते हैं, अंदाजा कैसे लगाते हैं कि वॉल्यूम पॉजिटिव साइड का या नेगेटिव साइड का। हम तो सिर्फ क्या करते हैं कि प्राइस अगर हमारा गिर रहा है और वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं तो हम ये मान के चलेंगे कि बढ़े हुए वॉल्यूम सारे के सारे सेल साइड के वॉल्यूम्स हैं और मार्केट ऊपर जा रहा है और वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं तो बाय साइड के वॉल्यूम है। लेकिन होता क्या कि एक टाइम के बाद में कहीं ना कहीं जब चार्ट में रिवर्सल आना होता है उससे पहले प्री इंडिकेशंस आने स्टार्ट हो जाते हैं, कुछ ना कुछ उसमें चार्ट के अंदर कुछ ना कुछ हैपनिंग होने वाला होता है, तो उससे पहले प्री इंडिकेशंस आने लग जाते हैं। और उस प्री इंडिकेशन को अगर हम आइडेंटिफाई कर पाते हैं तो चार्ट के अंदर उसको स्टडी करने के बाद में उसमें एक अच्छा प्रॉफिट लेने का पॉसिबिलिटी रहता है और एक किसी भी अनसर्टेनिटी से बचने का एक हमारे पास में रेमेडी रहता है। तो ऐसा ही एक इंडिकेटर है on balance volume. On balance volume क्या है? OBV। वो क्या बताता है आपको? वो बताता है कि जो भी वॉल्यूम जनरेट हो रहे हैं चार्ट के ऊपर, वो डाउन साइड में अगर ट्रेंड है तब भी या ऊपर की साइड में ट्रेंड है जब भी, तो वो ये बताता है कि पॉजिटिव वॉल्यूम जनरेट हो रहा है या फिर वॉल्यूम नेगेटिव जनरेट हो रहा है। अगर नेगेटिव वॉल्यूम जनरेट हो रहा है और मार्केट का ट्रेंड ऊपर की तरफ है तो एक वार्निंग सिग्नल है हमारे लिए। अगर मार्केट नीचे की तरफ है और वहां पर पॉजिटिव वॉल्यूम जनरेट होने स्टार्ट हो जाते हैं तब भी ये वार्निंग सिग्नल है कि डाउन साइड का ट्रेंड हो सकता है कि एग्जॉस्ट होने वाला हो, या ऊपर की साइड में ट्रेंड है और मार्केट में नेगेटिव वॉल्यूम जनरेट होने स्टार्ट हो जाते हैं तो ट्रेंड हो सकता है कि एग्जॉस्ट होने जा रहा हो। ये मैं आपको एक चार्ट के जरिए एक आपको पिक्चर इमेज आपको दिखाता हूं, उसके जरिए उसको स्टडी करना थोड़ा सा और इजी और आसान हो जाएगा, समझना आसान हो जाएगा कि ये ऑन बैलेंस जो वॉल्यूम है वो कैसे काम करता है चार्ट के ऊपर। आप देखिए, ये आपका वॉल्यूम बार बना, यहां पर आपका एक इंडिकेटर बार बना, और यहां पर मार्केट ने, ये मार्केट का मूव था, जो भी मार्केट का मूव रहा हो, और यहां से मार्केट ने इस तरीके से ब्रेकआउट दिया, मार्केट ऊपर की तरफ चला। यहां पर क्या होगा ट्रेंड में, ये इस तरीके से मार्केट ने ये मूव दे रहा था और मार्केट ने यहां पर ये मूव देने स्टार्ट कर दिया। ये क्या है, ये आपका इंडिकेटर है On balance volume, ये आपका इंडिकेटर रहा। अब आप ये देखिएगा, इसको कोरिलेट कीजिएगा आप यहां से, इसने ब्रेकआउट कहां देने स्टार्ट कर दिए, लगभग लगभग यहां पर। यहां से इसने इसका ट्रेंड का रिवर्सल एक्सपेक्ट कर लिया और मार्केट ऊपर जाने लग गया। अगर हम इसको यहां से देखना स्टार्ट करें तो आप ये देखिएगा कि मार्केट में डाउन साइड का मूव था, मार्केट कहां था, डाउन साइड का मूव था, लेकिन यहां इसने क्या शो करना स्टार्ट कर दिया, चार्ट के ऊपर दिखाना स्टार्ट कर दिया कि इंडिकेटर ने कि मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है, यानी कि वॉल्यूम्स जो आ रहे हैं वो वॉल्यूम्स अब पॉजिटिव साइड के वॉल्यूम्स आ रहे हैं। देखिए ये वॉल्यूम बार है आपका, ये वॉल्यूम बार है, और ये क्या है आपका प्राइस, प्राइस आपको मूव कर रहा है। प्राइस आपका, ये प्राइस का मूवमेंट था, इस तरीके से मार्केट ने मूव करना स्टार्ट किया था, डाउन साइड का ट्रेंड था, मार्केट ने ये मूव दिए और मार्केट वापस से यहां से भी डाउन साइड की तरफ ही मूव कर रहा था। लेकिन इंडिकेटर क्या दिखाता है, इंडिकेटर दिखाता है कि इंडिकेटर ने ऊपर उठना स्टार्ट कर दिया, यानी कि इसने अपना ट्रेंड ऊपर की तरफ सेट किया, अब ट्रेंड सेट करना स्टार्ट कर दिया। इससे समझ में आने लग गया कि ये जो मार्केट में वॉल्यूम्स जो आ रहा है वो वॉल्यूम्स अब नेगेटिव साइड का वॉल्यूम नहीं, ये पॉजिटिव साइड का वॉल्यूम आने स्टार्ट हो गया है। जब हम ये समझ पाते हैं कि मार्केट के अंदर वॉल्यूम पॉजिटिव साइड का आना स्टार्ट हो गया, इसका मतलब क्या है कि जो इन्फॉर्म्ड जो इन्वेस्टर है वो मार्केट में एंट्री करना स्टार्ट कर दिया बाइंग की साइड में, और जो एमेच्योर और जो नोवाइसिस जो इन्वेस्टर्स हैं वो अपना इन्वेस्टमेंट क्या कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं, वो सेल साइड में लगे हुए हैं। लेकिन जो इन्फॉर्म्ड जो भी प्रोफेशनल्स हैं या इन्वेस्टर्स हैं, उन्होंने यहाँ पर क्या किया, इस प्राइसेस के बाद में एक्युमुलेशन स्टार्ट कर दिया। यहां से प्राइस गिर रहा था लेकिन वो एक्युमुलेट कर रहे थे, क्योंकि उनको समझ में आ गया था कि मार्केट का जो डाउन साइड का फेस है वो एग्जॉस्ट हो सकता है और मार्केट में वापस से एक्युमुलेशन वाला फेस आ सकता है और मार्केट ऊपर की तरफ मूव कर सकता है। दूसरी चीज, चार्ट के ऊपर प्राइस के ऊपर जिस तरीके के पैटर्न काम करते हैं, हम बहुत सारे पैटर्नों के बारे में आपको बताया, ट्रायंगुलर पैटर्न हो, फ्लैग पैटर्न हो, कप एंड हैंडल हो, रिवर्सल के दूसरे पैटर्न हो, या फिर कंटिन्यूएशन के दूसरे पैटर्न हो, जिस हिसाब से ये पैटर्न प्राइस के ऊपर काम करते हैं उसी हिसाब से ये पैटर्न इंडिकेटर के ऊपर भी काम करते हैं। कुछ इंडिकेटर्स होते हैं उनके ऊपर इसी हिसाब से काम करते हैं। आप देखिए ये प्राइस का एक्शन है और ये इंडिकेटर का मोमेंटम एक्शन है। अगर हम इसको यहां से ऐसे ऐसे इसको करके देखें तो आप ये देखेंगे कि ये ब्रेकआउट यहां से मिल गया था मार्केट में। कंटिन्यूअस मार्केट क्या कर रहा था, इस इंडिकेटर की बात कर रहा हूं सिर्फ मैं आपको, ये इंडिकेटर क्या इंडिकेट कर रहा था, बार बार बाय साइड में जाने की कोशिश कर रहा था, वापस नीचे आ रहा था, यानी कि यहाँ पे रेसिस्ट कर रहा था। लेकिन यहाँ रेसिस्ट करने के बाद में एक टाइम बाद इसने यहाँ पर इस लेवल पर ब्रेकआउट भी दिया।
तो ब्रेकआउट देने के बाद में कंफर्मेशन का कन्विक्शन और ज्यादा हो जाता है। मार्केट ने इसने इंडिकेटर ने मूव करना स्टार्ट कर दिया था ऊपर की साइड में, लेकिन ब्रेकआउट देके मूव करना स्टार्ट किया तो कन्विक्शन और बेहतर हो जाता है। यहां पर समझ में आता है कि वॉल्यूम्स इसमें जो जनरेट होने जा रहे हैं वो वॉल्यूम्स अच्छे जनरेट हो रहे हैं, पॉजिटिव साइड के वॉल्यूम्स मार्केट में आने लग गए हैं। और यहां से आप देखिएगा इसने मार्केट का जो प्राइस का जो ट्रेंड था वो भी मूव करने लग गया ऊपर की तरफ में। एक अगली चीज ये है कि ये जो इंडिकेटर है, इंडिकेटर कभी भी आइसोलेट ट्रेंड नहीं करता। आइसोलेट होकर ये कुछ भी नहीं बताता मार्केट के बारे में। इसको चार्ट के पैटर्न के साथ में हम इसको मर्ज करके चलते हैं, उसको कोरिलेट करके चलते हैं, तभी इससे जो निकलने वाली जो वैल्यूज होती हैं वो थोड़ी रिलायबल और उनका वैलिडिटी अच्छा रहता है। आप ये देखिए कि यहां पर भी क्या हो रहा था, यहां आप देखिए ये वाला अगर आप इसको एक ट्रेंड लाइन से कनेक्ट कर दें तो आपको ये वाला ब्रेकआउट वाला फेस दिखेगा, ये ब्रेकआउट फेस है। और ये जो चार्ट के ऊपर पैटर्न बन रहा है वो पैटर्न कौन सा बन रहा है, ये कप एंड हैंडल पैटर्न बन रहा है। ये आपका कप बना, ये आपका हैंडल बना, यहां से ब्रेकआउट। अभी हम यहां से क्या एंटिसिपेट कर सकते हैं कि जब इसके कप का फॉर्मेशन पूरा हुआ और ये मूव करने लगे नीचे की तरफ में, तो एक प्रोजेक्शन आने लग गया कि शायद ये कप एंड हैंडल वाला फॉर्मेशन पूरा करने जा रहा है। तो हम अर्ली अगर हम एंट्री इसमें लेना चाहते हैं तो इस प्रोजेक्शन के हिसाब से भी अर्ली एंट्री ले सकते हैं। और उसके साथ में इसने कनेक्ट कर दिया आपको OBV ने, On balance volume ने, इस इंडिकेटर ने भी आपको इसके साथ में कनेक्ट कर दिया और आपको ये समझ में आ गया कि पॉजिटिव साइड के रूट्स मार्केट में आने स्टार्ट हो गए हैं। इसको नेगेटिव साइड पे और देखते हैं एक बार। ये वापस से बार बना, वॉल्यूम का बार बना, नीचे एक इंडिकेटर बार बना और ये मार्केट में प्राइस का एक्शन, ये मार्केट में मूव कर रहा था मार्केट, और मूव करते हुए मार्केट ने नीचे की तरफ में आना स्टार्ट किया। अब यहाँ क्या, यहाँ वॉल्यूम व्हाटएवर जो भी वॉल्यूम्स आ रहे थे मार्केट के अंदर, हमें तो ये समझ में आया कि मार्केट में जो वॉल्यूम आई, अगर बढ़ती हुई मार्केट में वॉल्यूम आई पॉजिटिव वॉल्यूम थे, और गिरती हुई मार्केट में जो वॉल्यूम आई नेगेटिव वॉल्यूम आए। लेकिन इंडिकेटर क्या काम कर रहा है, आप इंडिकेटर का काम देखिए, इंडिकेटर मूव कर रहा था ऊपर की साइड में और यहां से इसने कंटिन्यूअसली डाउन साइड में मूव करना स्टार्ट कर दिया। अब आप देखिए इस पॉइंट को मिलाकर यहां से मिला के देखिए, आप इस पॉइंट को, ये वाले पॉइंट को अगर यहां से कनेक्ट करें तो इस टाइम पर, ये जो भी टाइम चल रहा था इस टाइम पर इसका प्राइस क्या था, यहां था, यानी कि प्राइस उसके बाद और ऊपर की तरफ मूव किया है, कुछ टाइम कंसोलिडेशन किया है और उसके बाद में प्राइस ने नीचे की तरफ मूव करना स्टार्ट किया है। लेकिन इसने क्या काम किया, इसने अपना एक पीक बनाया इंडिकेटर ने और वापस से डाउन साइड का ट्रेंड इसने सेट कर लिया। तो यहां से समझ में आ रहा था कि जब ये डाउन साइड का ट्रेंड ये सेट कर चुका है, इसका मतलब जो भी वॉल्यूम मार्केट के ऊपर जनरेट हो रहा है वो नेगेटिव साइड का वॉल्यूम जनरेट हो रहा है। तो ये एक ना फोर्स शेडो होता है, किसी भी प्राइस के एक्शन का फोरशेडो होता है, फोरकास्टिंग, प्री फोरकास्टिंग होती है कि मार्केट में ये होने जा रहा है। ये एक वार्निंग, एक अलर्ट वाला सिग्नल देता है और इसको हम क्या करते हैं, कंपेयर कोरिलेट कर देते हैं पैटर्न के ऊपर। पैटर्न से और ज्यादा हमारी क्लैरिटी आ जाती है और दूसरे इंडिकेटर्स होते हैं उनके साथ भी इसको मर्ज कर देते हैं। आप ये देखिए, अब यहां से कैसे पता लग रहा है, पैटर्न के ऊपर ये ट्रेंड लाइन आपका ड्रॉ हुआ, यहां से वापस ये वाला फॉर्मेशन बनाया और यहां से ब्रेकडाउन मिला। ये ब्रेकडाउन कंफर्मेशन आपको यहां से अर्ली कंफर्मेशन कहां से आ गए थे, अपने अर्ली जो सिग्नल आया था आपको कहां से आ गए थे, इस प्राइस पे आपको अर्ली सिग्नल आ गए थे। अगर आप बाय साइड में बैठे हुए थे तो अपनी पोजीशन को काटने के लिए आपको ऑलरेडी सिग्नल आ गए थे। आपको ब्रेकडाउन का कंफर्मेशन कहां हुआ, काफी लेट जाके कंफर्मेशन हुआ, लेकिन इस इंडिकेटर ने आपको पहले ही कंफर्म कर दिया कि जो बाइंग साइड का जो वॉल्यूम है वो एडजस्ट होना शुरू हो गया है और सेल साइड का वॉल्यूम आना स्टार्ट हो गया है। तो जो डाउन साइड के ट्रेंड में सेल साइड का वॉल्यूम आना स्टार्ट हो गया तो मतलब क्या है, मार्केट का प्राइस का एक्शन बेशक अप साइड में है, लेकिन इंडिकेटर शो कर रहा है कि डाउन साइड का ट्रेंड स्टार्ट हो गया है। अगर डाउन साइड का ट्रेंड स्टार्ट हो गया है तो प्राइस में भी डाउन साइड का ट्रेंड आपको रिफ्लेक्ट होगा लेटर और सूनर। तो आपको अर्ली सिग्नल मिले, अर्ली सिग्नल पे मिलने के बाद में आपने प्राइसेस पर अपनी एंट्री उस हिसाब से ली। अगर आप बाई साइड में बैठे हुए तो आप एग्जिट हुए और आपको फ्रेश एंट्री लेनी थी तो आपने वेट किया और ब्रेकडाउन के बाद में आपने कंफर्मेशन आपको हुआ और आपने अपनी एंट्री ली। दूसरी चीज ये है कि इसमें डाइवर्जेंस आते हैं कई बार। डाइवर्जेंस को बहुत ही फोकस के साथ में हमें देखना चाहिए। प्राइस का एक्शन ऊपर की तरफ होता है, इंडिकेटर का एक्शन नीचे की तरफ होता है। प्राइस का एक्शन नीचे की तरफ होता है, इंडिकेटर का एक्शन ऊपर की तरफ होता है। तो मार्केट में जब भी ये डाइवर्जेंस आपको दिखाई पड़े तो ये डाइवर्जेंस आपको वार्निंग सिग्नल का काम करते रहेंगे। आप उससे अंदाजा लगा लीजिए, आप उसको प्री फोरकास्ट कर लीजिए कि मार्केट में सिग्नल कुछ आपको वार्न कर रहा है। पॉजिटिव साइड का मार्केट एग्जॉस्ट होकर नेगेटिव साइड में आ सकता है, नेगेटिव साइड का मार्केट एग्जॉस्ट होकर वापस से ऊपर के ट्रेंड में सेट हो सकता है। तो आज हमने ऑन बैलेंस वैल्यू वॉल्यूम को हमने स्टडी किया। ये इंडिकेटर वॉल्यूम के साथ में कोरिलेट करके आप चलिए, वॉल्यूम के साथ में आप देखिए, चार्ट पर इसको जरूर ड्रॉ करिए, चार्ट पर इसको इंसर्ट करके रखिए, क्योंकि आपको वॉल्यूम के बारे में सही सही जो इंटरप्रिटेशन देगा, चार्ट के बारे में इंटरप्रिटेशन जो देगा सही सही, वॉल्यूम के बारे में जो सही इंटरप्रिटेशन देगा, वो सिर्फ आपको यही जो इंडिकेटर है यही आपको इंटरप्रेट करेगा, क्योंकि ये आपको फोरशेडो दे देगा, आपको वॉल्यूम्स के बारे में पहले से ही प्री इंटीमेशन दे देगा कि जो वॉल्यूम्स मार्केट के ऊपर जनरेट हो रहे हैं ये वॉल्यूम्स बाय साइड के हैं या सेल साइड के वॉल्यूम्स हैं। तो जब प्री इंडिकेशन आपको मिल जाएगा तो आप डिसीजन ले पाएंगे और डिसीजन लेकर अपनी पोजीशन को उस हिसाब से एक्युमुलेट करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है, एग्जिट करना है या एंटर करना है, वो डिसीजन आप ले पाएंगे। आज की वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग लेकर आएंगे वापस से ओपन इंटरेस्ट और दूसरे इंडिकेटर्स के बारे में भी चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you very much.